तो आप लोग को आज मैं बताने वाला दोस्तों कि कपाट में एलईडी स्ट्रिप और door switch कैसा इंस्टॉल करते हैं और उसका प्रोसीजर क्या होता है, door switch में कितना टर्मिनल होता है, ये आप लोग देख रहे हैं दोस्तों। ये ड्राइवर है, प्राइड कंपनी का ड्राइवर है और एलईडी स्ट्रिप 240 का एलईडी स्ट्रिप है और आप लोग को लेंथ के हिसाब से आपको ड्राइवर इंस्टॉल करना पड़ेगा दोस्तों। तो आज मैं फुल बताने वाला हूँ, लास्ट तक वीडियो वॉच करना। आप लोग इंट्रो में देख चुके होंगे कि इसका वर्क कैसा करता है। तो I hope आप लोग को वीडियो अच्छा लगेगा, तो वीडियो लास्ट तक वॉच करना दोस्तों, तो आप लोग को मालूम पड़ेगा कि कपाट में कंसील प्रोफाइल और एलईडी स्ट्रिप और door switch और एलईडी ड्राइवर का कनेक्शन कैसा होता है। ये आप लोग देख रहे हो दोस्तों, ये एलईडी स्ट्रिप है जो 240 का एलईडी स्ट्रिप है दोस्तों। ये कंसील प्रोफाइल है। कंसील प्रोफाइल आपको मेज़रमेंट के हिसाब से कटिंग करना है, ये आप लोग देख सकते हो दोस्तों। यहाँ पे हम लोग इंस्टॉल करने वाले हैं, तो एक साइड में तीन फीट है दोस्तों और दूसरे साइड में तीन फीट है, तो टोटल छः फीट का है दोस्तों। यहाँ पे हम लोग छः फीट के हिसाब से एलईडी ड्राइवर होता है वो हम लोग इंस्टॉल करने वाले हैं। और यहाँ पे door switch आएगा, door switch का पहला कनेक्शन होगा, यहाँ पे प्लस आया दोस्तों, और प्लस के बाद जो लूपिंग गया दोस्तों वो एलईडी एलईडी में गया है दोस्तों यहाँ से, क्योंकि ड्राइवर के पास से दो वायर आया है, प्लस जो आया है वो door switch के पास आया है और एलईडी एलईडी स्ट्रिप के पास माइनस गया दोस्तों। यहाँ से मैंने door switch से और एलईडी स्ट्रिप के लिए मैंने यहाँ पे लूपिंग किया है दोस्तों। तो आप लोग देख सकते हो door switch का दो टर्मिनल होता है दोस्तों, दोनों टर्मिनल में आपको कनेक्शन करना है। कनेक्शन करने के बाद आपको स्क्रू की मदद से आपको फिटिंग करना पड़ेगा दोस्तों, वो भी फ्लश करना पड़ेगा। तो आप लोग ये चीज़ ध्यान रखना, अगर आप लोग फ्लश करोगे तो ये door switch प्रॉपर वर्क करेगा। तो I hope आप लोग को वीडियो अच्छा लगेगा दोस्तों। वीडियो अच्छा लगेगा तो वीडियो पे पहली बार हो तो वीडियो को लाइक कर देना दोस्तों, और चैनल पे पहली बार हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना Firoz Technical के नाम पे। और door switch आपको अगर बाई करना है तो उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां से बाई कर सकते हो। अगर आप लोग मंगाना चाहते हो मेरे थ्रू तो Instagram को फॉलो कर लेना दोस्तों, मैं मुंबई से बाई कर दूंगा। तो आप लोग देख रहे हो दोस्तों, ये ऑलरेडी मेरा कनेक्शन हो चुका है। स्क्रू के मदद से मैं कपाट में फिटिंग कर रहा हूँ door switch. सेम आपको कंसील प्रोफाइल जो होता है वो आप लोग को मेज़रमेंट के हिसाब से आपको कटिंग करना है और यहाँ पे पुश करना है दोस्तों। आप लोग को अगर ज़्यादा खांचा गिरा हुआ है तो आप लोग को एरोलाइट के मदद से, फास्ट एरोलाइट आता है, उसके मदद से आप चिपका सकते हो या फेविक्विक के मदद से भी चिपका सकते हो दोस्तों। यहाँ पे मुझे कोई चीज़ की ज़रूरत नहीं पड़ा क्योंकि सामने वाला बंदा जो काम किया था वो परफेक्ट गाला गिराया था, तो मुझे सिर्फ यहाँ पे कंसील प्रोफाइल होता है वो पुश करने की ज़रूरत पड़ा। पुश किए तो ऑटोमेटिक ये लॉक हो गया, क्योंकि लॉक होने के बाद ये गिरेगा नहीं दोस्तों। तो आप लोग देख रहे हो door switch ऑलरेडी मेरा कंप्लीट हो चुका है फर्स्ट वाला। ये सेकंड का है दोस्तों, सेकंड में भी सेम आपको कनेक्शन करना है और स्क्रू की मदद से आपको फिटिंग करना है। तो ये भी कंप्लीट हो चुका है दोस्तों। यहाँ पे मेरा माइनस प्लस वायर है, जो ब्लैक है वो माइनस है, रेड है वो प्लस है, जो door switch में से गया है। ये आप लोग देख रहे हो दोस्तों। ये मेरा जो कपाट से वायर आया दोस्तों, रेड प्लस है दोस्तों, ब्लैक माइनस है। तो ये आपका माइनस प्लस में ड्राइवर में जाएगा दोस्तों, जो कपाट में से गया है, जो मैं आप लोग को बता रहा हूँ। तो आप ये चीज़ ध्यान रखना दोस्तों। ये आप लोग देख रहे हो दोस्तों, ये मेरा मेन न्यूट्रल है, ये आप लोग देख रहे हो। यहाँ पे ऑलरेडी मेरा एक ड्राइवर लगा हुआ है जो लाइट फिटिंग का है दोस्तों, ये आप लोग देख रहे हो। यहाँ पे लाइन और न्यूट्रल में कनेक्शन होगा, मेन न्यूट्रल है और मेन सप्लाई है जो स्विच में से आया है। तो हम लोग माइनस प्लस भी कनेक्शन करेंगे जो कपाट का आएगा, और प्लस जो पावर सप्लाई आया है वो लाइन और न्यूट्रल में चले जाएगा दोस्तों। तो ये आप लोग देख रहे हो माइनस प्लस में ड्राइवर का गया और सेम आपका लाइन और न्यूट्रल में जो मेन सप्लाई आया है वो लाइन और न्यूट्रल में चले गया दोस्तों ड्राइवर में। क्योंकि कपाट में जगह नहीं था दोस्तों, तो मुझे फोर सीलिंग के अंदर ही रखना था। तो फोर सीलिंग में ऐसा जगह पे रखना था कि मैं बाद में ड्राइवर रिपेयरिंग कर चुकूँ। ये इनपुट कनेक्शन है दोस्तों, ये आउटपुट कनेक्शन है माइनस प्लस का। तो ये देख रहे हो दोस्तों, ये कंसील प्रोफाइल है। मेज़रमेंट के हिसाब से कटिंग करना है आपको और पुश करना है। अगर आपका ज़्यादा गाले का साइज़ है तो आप एरोलाइट की मदद से आप चिपका सकते हो और बाद में कोई कपड़े की मदद से आप साफ़ कर लेना, उसको क्लीन कर देना। अगर सनमाइका है तो आपका क्लीन हो जाएगा और उसी टाइम करना, बाद में करोगे तो थोड़ा तकलीफ़ होगा ग्लू निकलने में। ये आप लोग देख रहे हो, ये एलईडी स्ट्रिप है दोस्तों। ऑलरेडी एलईडी स्ट्रिप मेरा वन साइड में कंप्लीट हो चुका है। सेम आपको सेकंड वाले में सेम करना है, दोनों में आपका door switch रहेगा और दोनों में एलईडी स्ट्रिप रहेगा दोस्तों। तो ऑलरेडी मेरा कंप्लीट हो चुका है दोस्तों, एलईडी स्ट्रिप लग चुका है। अब मैं कवर लगाऊंगा दोस्तों। ये आप लोग देख रहे हो, ये ड्राइवर मैं फोर सीलिंग के अंदर डालूंगा। फोर सीलिंग के अंदर डालने के बाद फोर सीलिंग का जो लाइट होता है वो भी मैं इंस्टॉल कर दूंगा फोर सीलिंग के अंदर, क्योंकि मुझे रिपेयरिंग करने का रहेगा। अगर लग बाई चांस ड्राइवर ख़राब होता है तो मुझे एक्सचेंज करने का है, तो फोर सीलिंग के अंदर रहेगा और फिटिंग के पास में, तो मैं कभी भी एक्सचेंज कर सकता हूँ ड्राइवर। तो ये आप लोग देख रहे हो, ऑलरेडी मेरा एलईडी का जो ड्राइवर होता है वो अंदर चले गया और सेम मैं फिटिंग लगा दे रहा हूँ वहाँ पे। कभी अगर मेरा ख़राब हुआ तो मैं फिटिंग निकाल के ड्राइवर को चेंज कर सकता हूँ। तो आप लोग देख रहे हो दोस्तों, कंप्लीट वर्क कर चुका है। और आप मेरे चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना दोस्तों और वीडियो को लाइक करना, और वीडियो को शेयर भी कर देना ताकि और लोग सीख सके। नए इलेक्ट्रीशियन है। अभी सेकंड वीडियो आएगा दोस्तों, मैं सेकंड वीडियो में आप लोग को बताऊंगा कि स्लाइडिंग डोर में ये door switch कैसा इंस्टॉल होता है और उसका वर्क कैसा करता है। ये ओपन और क्लोज दरवाज़ा दोस्तों, तो ये आप लोग देख रहे हो दोस्तों, ये ऑलरेडी कंप्लीट वर्क कर रहा है door switch. अब इसका एक्रेलिक जो कवर होता है दोस्तों, वो मैं कवर लगाने वाला हूँ। तो आप लोग देखिए दोस्तों कि ड्राइवर मैं कहाँ पे लगाया हूँ और एलईडी प्रोफाइल को कैसा कनेक्शन करते हैं। तो ये आप लोग देख रहे हो, इसका लेयर होता है दोस्तों, वो आप लोग को निकाल लेना है। निकालने के बाद इसका ब्राइटनेस थोड़ा अच्छा दिखेगा, तो आप लोग को कंपलसरी निकालना है। फिर इसका कवर जो होता है एलईडी प्रोफाइल में आप लोग को लगा देना है दोस्तों। ये ऑलरेडी मेरा वन साइड का कंप्लीट हो चुका है। सेम आपको सेकंड में सेम करना है। तो मैं आप लोग को बताया हूँ कि यहाँ पे ड्राइवर जो है वो आठ एम्पियर का है दोस्तों, क्योंकि एलईडी स्ट्रिप है मेरा टोटल छः फीट का है, वन साइड में तीन फीट का है और वन साइड में तीन फीट का है, तो टोटल दोनों छः फीट का है दोस्तों। और मेरा ड्राइवर का जो लेंथ है, क्योंकि कपाट में जगह नहीं था तो मुझे फोर सीलिंग के अंदर लगाना था, तो मुझे उसके हिसाब से एम्पियर देना था, क्योंकि लोड भी ले ले सके और थोड़ा लॉन्ग टाइम तक चल सके, क्योंकि कपाट से और ड्राइवर का डिस्टेंस कम से कम छः फीट है दोस्तों। तो छः फीट के वजह से वायर का रनिंग भी होगा और एलईडी स्ट्रिप को भी चालू करना है उसको, ड्राइवर को, तो आपको उसके हिसाब से आपको ड्राइवर परचेस करना पड़ेगा। आपका अगर लेंथ ज़्यादा है तो आप दस एम्पियर का भी डाल सकते हो, बारह एम्पियर का भी आता है वो भी आप लोग डाल सकते हो। तो I hope आप लोग को वीडियो अच्छा लगा होगा दोस्तों। वीडियो अच्छा लगा होगा तो वीडियो को लाइक कर देना। आप मेरे चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना।